नमस्कार, आप देख रहे हैं Tpv News और मैं हूं आपके साथ इंदु राठौड़। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और नजर डालेंगे आज की कुछ अहम खबरों पर। भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में कलिंजरी गेट के बाहर स्थित तेल फैक्ट्री और गोदाम में अचानक भीषण आग लग गई। आग की लपटें एक किलोमीटर दूर तक दिखाई दी, इससे लोगों में हड़कंप मच गया। दमकल की तीन गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। वहीं आग से भारी नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। जोधपुर के शास्त्री नगर पुलिस ने अवैध हथियारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक महिला को गिरफ्तार किया है। महिला के बैग में एक देशी पिस्टल, बीस जिंदा कारतूस और एक मैगजीन मिली है। महिला के खिलाफ आर्म्स एक्ट में मामला दर्ज किया गया है। शुरुआती पूछताछ में सामने आया कि उसे ये हथियार बाड़मेर के हिस्ट्री शीटर ने दिए थे। इस हिस्ट्री शीटर को राजीव गांधी नगर पुलिस ने पुलिस पर फायर करने के आरोप में पकड़ा था, जो शातिर नकबजन है।
आज दिनांक अट्ठाईस फरवरी को शाम के समय मुखबिर से इतला मिली थी कि मिल्कमैन कॉलोनी जो गली नंबर चौदह है, वहाँ एक औरत है जो अवैध हथियार और अवैध कारतूसों के साथ थैले में लेके आ रही है। अगर उसको पकड़ा जाए तो उसके कब्जे से ये चीज़ बरामद हो सकती है, जिस पर मिल्कमैन कॉलोनी गली नंबर चौदह में निगरानी चालू की गई। निगरानी के दौरान साढ़े पाँच पौने छः के करीब ये औरत हाथ में बैग लेकर के और आई और उसके बैग की तलाशी ली तो अंदर एक देसी पिस्टल और बीस जिंदा कारतूस इसके पास मिले हैं।
जोधपुर के सुरसागर इलाके में रहने वाले एक दंपति को चोरी का सोना खरीदना महंगा पड़ गया। दरअसल एक किलो सोना और तीन किलो चांदी की चोरी के मामले में आमिर खान को गिरफ्तार किया गया था। वहीं दो बाल अपचारियों को भी संरक्षण में लिया गया था। वहीं अब चोरी का सोना और चांदी खरीदने वाले दंपति सत्तार और सुल्ताना को पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
ये पुलिस थाना प्रतापनगर क्षेत्र में बारह फरवरी की रात्रि को एक बड़ी वारदात हुई थी, जिसमें एक किलोग्राम के आसपास सोना और तीन किलोग्राम के आसपास चांदी चोरी हुई थी, जिस वारदात का खुलासा किया गया था और इसमें एक मुलजिम आमिर खान और मोंटू और दो बाल अपचारियों को दस्तयाब किया गया था, जिसमें इनकी कब्जे से करीबन साठ तोला सोना और दो किलो चांदी के आभूषण बरामद किए जा चुके हैं।
जोधपुर पुलिस की डी एस टी टीम waste और देवनगर थाना पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए सात सौ ग्राम गांजा के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। नगर थाना अधिकारी जय किशन सोनी ने बताया कि राजीव गांधी कॉलोनी में टीम ने दबिश देकर तस्कर भंवरलाल को गिरफ्तार किया है और उसके कब्जे से सात सौ ग्राम गांजा जब्त हुआ है। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है।
जिला स्पेशल टीम पश्चिम और पुलिस थाना देवनगर की आज एक संयुक्त कार्रवाई हुई है। उसमें सात सौ ग्राम गांजा बरामद किया गया है, जो कि भंवरलाल बिश्नोई नाम के एक युवक से बरामद किया है। इस प्रकरण में भंवरलाल को गिरफ्तार किया है और गांजा कहां से लाया है इसके संबंध में अग्रिम अनुसंधान किया जा रहा है।
डूंगरपुर पुलिस ने Rajasthan और गुजरात में सौ से अधिक वारदातों को अंजाम देने वाली अंतर्राज्यीय गैंग का खुलासा किया। सागवाड़ा पुलिस ने ट्रांसफार्मर से तांबा चुराने वाली गैंग के दो सदस्यों को हिरासत में लिया है। वहीं पूछताछ में कई और खुलासे होने की संभावना है।
डूंगरपुर जिले में हो रही डी पी ट्रांसफर चोरी के संबंध में आज सागवाड़ा पुलिस ने दो व्यक्तियों को पुलिस हिरासत में लिया है। इनसे भी अनुसंधान जारी है और इन दोनों व्यक्तियों से जिले में हुई डी पी चोरी के संबंध में अच्छे खुलासे होने की पूरी पूरी संभावना है। अभी इनसे अनुसंधान जारी है। डूंगरपुर जिले के कई थानों में डी पी चोरी की प्रकरण दर्ज हुए हैं और सागवाड़ा थाने में भी तीन प्रकरण दर्ज है डी पी चोरी के।
कब से तलाश रही थी सर पुलिस इन लोगों को?
श्रीमान जिला पुलिस अधीक्षक महोदय ने इस संबंध में एक विशेष टीम बनाई थी। आ, करीब दो ढाई महीने से हम इनमें प्रयास कर रहे हैं। इसमें साइबर सेल और हमारे पुलिस बल का अच्छा सहयोग रहा है। क्षेत्रीय थाना अधिकारी है गोविंद सिंह जी का और श्रीमान जिला पुलिस अधीक्षक के साइबर सेल, इनके सहयोग से हमने इन तक पहुँचे हैं।
जोधपुर विकास प्राधिकरण की टीम ने मंडौर के आगनवा के पास शमशान घाट के पीछे अतिक्रमण को ध्वस्त किया। जेडी की टीम ने पुलिस की मौजूदगी में अवैध तरीके से किए गए अतिक्रमण के खिलाफ ये कार्रवाई की है। केशोरायपाटन के गैंडोली कस्बे के गोवंश पचास फीट गहरे कुएं में गिर गया। आसपास के ग्रामीणों ने काफी मशक्कत करने के बाद गाय को बाहर निकाला। बता दें कि इससे पहले कई बार इस कुएं में गोवंश गिर चुके हैं। उस दौरान ग्रामीणों ने कुएं पर जाली डलवाने का आग्रह किया था। वहीं सरपंच पद्मावती मीणा ने बताया कि जल्द ही कुएं पर जाली डलवाने का काम शुरू हो जाएगा। यूक्रेन में चल रहे युद्ध के बीच कई भारतीय छात्र यूक्रेन में फंसे हैं। वहीं भारत सरकार ने उन्हें वापस लाने के लिए अभियान ऑपरेशन गंगा शुरू किया है। इसके बावजूद अभी भी काफी स्टूडेंट यूक्रेन में फंसे हुए हैं, जिसमें हनुमानगढ़ जिले के भी कई छात्र शामिल हैं, जिन्हें वापस लाने के लिए अभिभावकों ने प्रधानमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को एक ज्ञापन सौंपा।
आज हम सब लोग भारतीय जनता पार्टी के सभी जो हमारे साथी थे, उन सब लोगों ने माननीय कलेक्टर साहब से मिलके जो यूक्रेन में हनुमानगढ़ के बच्चे जो फंसे हैं उनके बारे में हम सब लोग कलेक्टर साहब से मिले। मुख्य रूप से आप सबके सामने अमरजीत, हमारे जीतू भाई साहब, इनका बेटा भी यूक्रेन में है और जो सभी बच्चे हैं वो काफ़ी उनकी स्थिति ख़राब है और इस बात का दर्द इनके माँ बाप ज़्यादा समझते हैं। हम लोग भी इन लोगों के साथ इस दुख की घड़ी में शामिल हैं। वो तो जो है सूचना वो तो उनके एम्बेसी के पास है।
मेरा बच्चा जोफी जोड़ा मेरा बच्चा जोफी जोड़ा, जो कि यूक्रेन में फंसा हुआ है, अभी अभी इंडियन एम्बेसी से निकला है, वो रेलवे स्टेशन पहुंच गया है। वहाँ से वो लवीव की ट्रेन का वेट कर रहा है। वहाँ से पता नहीं कितने में ट्रेन चलेगी, उसका मैसेज नहीं आया अभी तक। अभी उसने एक ग्रुप बनाया कीव टू India, तो उसमें मैं भी शामिल हूँ।
जिला मुख्यालय पर चल रहे नागरिक सुरक्षा स्वयं सेवकों के चार दिवस प्रशिक्षण के अंतिम दिन कलेक्ट्रेट परिसर में एक लाइव डेमो का प्रदर्शन किया गया। लाइव प्रदर्शन को कलेक्टर नथमल डिडेल, ए डी एम प्रतिमा देवटिया सहित अन्य अधिकारियों ने देखा। नागरिक सुरक्षा कर्मियों ने विभिन्न आपदाओं के समय बचाव के संबंध में प्रदर्शन किया, जिसमें पैंतालीस स्वयंसेवकों ने हिस्सा लिया।
आज हनुमानगढ़ में जो हमारे सिविल सेवक हैं, जो नागरिक सुरक्षा का कार्य करते हैं, इनके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि पूरे ज़िले में कोई भी आपदा आ जाए तो सबसे पहले हम इनको ही यहाँ से रवाना करते हैं, क्योंकि ये यहाँ मुस्तैद रहते हैं, उपस्थित रहते हैं। पिछले चार दिनों से गंगानगर से टीम आई, हमारे अच्छे इंस्ट्रक्टर आए, इन्होंने पूरी टीम को प्रशिक्षण दिया कि अगर आ, किसी भी प्रकार की आपात स्थिति आ जाए तो हमें किस प्रकार आ, लोगों की जान बचानी है। इसमें जो बेहोश हो जाते हैं या चोट आ जाती है या किसी भी प्रकार के जो।
तैयारी की जाती है। इस तैयारी के तहत ही जितना भी अगर मान लीजिए बिल्डिंग डैमेज हुई है उस पर किस प्रकार रेस्क्यू की जाती है, नागरिक सुरक्षा विभाग के स्वयं सेवक हैं ये सीखते हैं और इसका एक डेमो, लाइव डेमो हम करने जा रहे हैं। इसमें हम ये दिखा रहे हैं कि आग को कैसे काबू कर रहे हैं। अगर मान लीजिए वहाँ फर्स्ट एड की ज़रूरत है तो फर्स्ट एड या मान लीजिए एम्बुलेंस की ज़रूरत है तो किस प्रकार वो कार्य करती है, और एक डैमेज बिल्डिंग से किस प्रकार एक कैजुअल्टी को जहाँ पर कि सीढ़ियों का आने का रास्ता नहीं है।
हनुमानगढ़ में जिला कलेक्टर नथमल डिडेल ने सरकार की विभिन्न फ्लैगशिप योजनाओं की समीक्षा की। इसके साथ ही उन्होंने संपर्क पोर्टल पर लंबित मामलों के निस्तारण को लेकर समीक्षा बैठक ली। बैठक में चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, पालनहार योजना आदि की समीक्षा करते हुए इनका लाभ ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के निर्देश दिए। फिलहाल के लिए इतना ही। तब तक के लिए देखते रहें Tpv News.